सबी दर्शकों से राम जी राम असलाम अलीकुम स्वागत आपका हमारा विश्य चल रहा था प्राचेन तीरतिस्थान काबा तो आगे के सवाल जो है वो हम अब अलमा साथ से करेंगे जी अलमा साथ आप ये बताइए कि हर देश का एक अलग तीरतिस्थान होना चाहिए तो फ बहुत इंटरिस्टिंग सवाल किया जितने पेगंबर थे जितने नभी थे जितने इश्दूत थे वो सार बहुंते वो सारे संसार के लिए थे अगर भारत की देश की दर्थी बहुतार है ये हमारे लिए गरफ की बात है ये अपनी जगा हुई बात लेकिन इसका यह अर्थ नहीं हुआ कि जिस जगा वो सोते हैं जिस जगा वो रहे जिस जगा कुछ उन्होंने खाया तो बाकी धर्ती से वो कट गए ये सीमाएं तो बात को बनी है इंसानों ने खेच लीए रेखाये और सीमाएं जो बादर्श बना लिए और उसे अपना अप के लिए नहीं सारी दुनिया के लिए नहीं सिर्व भारतियों के लिए हो जाएगा तो अदम अले इसलाम भी सार बॉम थे सारे विश्व के लिए थे सारी दुनिया और सारे संसार के लिए थे तो इसमें इसका तो प्रश्री नहीं उटता कि वो इस देश में कुछ क्यों न ठीन भी होती है नाफे जमीन Morris से क्या होता है बच्चे को कहरो मिलता है अगर वो नेवल है तब मैं बताओं कैसे सबसे पढ़ी तो जो सनातन धर्म के जो मूल सबसे पवित्र गरंत हैं वो कौन से वेद है आप तो आप तो बहुत खेर ग्यानी है परादन धर्म के मूल धर्म गरंत वेद हैं रिगवेद के अंदर तीसरा मंडल उसका 29 वा सूप्थ और उसका चौथा मंत्र है नाबा पिर्थिविया यास्त्वा पदे अधी वयम धी मही इसका हर्थ है कि हम पिर्थवी की नाभी पर इलास्पद इला के स्थान को इश्वर के स्थान को हम पिर्थवी की नाभी पर धारण करें तो किसी पिर्थवी की नाभी की बात और किसी इश्वर के स्थान की बात वेद कर रहे हैं जो पिर नाभी के लिए ये बड़ी इंट्रेस्टिंग आपके लिए अनुफ होगा और कोई भी इनसान आप उचा हो लंबा हो लड़का हो लड़की हो महिला हो दीवार के पास खड़ी हो जाईए अपनी नाभी के लेविल के ओपर एक निशान दीवार होना चाहिए बहुत सच्छा उचा नीचा नहीं हो जाए अपनी हाइट का लगा लीजिए एक निशान दीवार पर लगा दीजिए अब हाइट का निशान आ गया बीच में नाभी आ गए नाभी से पाऊं नीचे तक की नाभी कितने उपर है दूरी नाप लीजिए सीधी नापे ये टेप टेड़ा नही तो जो नीचे का हिस्सा है नीचे का भाग नेवल से नाभी से पाऊं तक का उसको भाग दीजे सर से लेके नाभी तक का जो फासला था उससे जितने फिट बैटे इससे भाग दीजे डिवाइट कीजे आंसर आएका सब का दुनिया के सब लोगों का 1.6 तो अब नाभी आप पिर्थवी को ले लिए आज के समय में तो बड़ा आसान हो गया गूगिल अर्थ पर जाएं और बिल्कुल एक एक मीटर से आपको डिस्टेंस फासला मालू हो जाएगा यहां मार्क लगाएं और उतरी धूर नौर्थ पोल और साउथ पोल उतरी धूर तो पिर्थवी का और सिर से नावी तककी और एक दूरी नावी से आप सांव पोल तककी नाप लिए यह दूरी जब आप नापएंगी तो यह कावे से साउथ पोल तक की या दक्षिन दुरू की दूरी है 12,375 किलो मेटर और उत्तरी दूरू से लेकर कावे तक की जो दूरी है वो है 7,645 किलो मेटर अब 12,375 को 7,645 से आप भाग दी जा अंसर आएगा 1.6 यह नाभी है नाभा पिर्थिविया है और बेद कह रहे हैं जगा है यहां से रूहानियत का याधियत का केंद्रे तो इसलिए हज़रत आदम को यह आदेश हुआ कि सेंटर या मरकज उसे बनाना है और वहां तुम एक इश्वर की उपासना का इस थल्जे है उसका निर्मादा